भंगाहाल का तिलिस्मी संसार। हिमाचल की सबसे खूबसूरत घाटी कौन सी है और किस घाटी को रोमांच प्रेमियों के स्वर्ग का खिताब दिया जा सकता है? यह सवाल किसी रोमांच प्रेमी घुमक्कड़ से पूछा जाए तो यकीनन वह भंगाहल घाटी का नाम ही लेगा। यह एक तिलिस्मी लोक है, जहाँ बर्फीले रुपहले शिखर, शिखरों की गोद में हरियाली से पूर्ण घाटियाँ नज़र आती हैं। संपूर्ण घाटियों के सीने पर सीढ़ी नुमा खेतों की लंबी कतारें, खेतों को सींचते पारदर्शी जल के झरने, घाटियों की संकरी ढलानों में नागिन सी बलखाती सरिताएँ, कहीं शिखर से लुढ़कता आता कोई झरना। भंगाहल घाटी प्रकृति के इन तमाम रूपों का नाम है। अगर हिमाचल की किसी घाटी तक पहुँचने का सफ़र सबसे जोखिम भरा है तो वह भंगाहल घाटी ही है। एक से बढ़कर एक रोमांचकारी पड़ाव, एक से बढ़कर एक हैरत अंगेज अजूबे और एक से बढ़कर एक नैसर्गिक अनछुए स्थल। घुमक्कड़ जब इस घाटी में प्रवेश करता है तो एक अनूठी दुनिया उसका स्वागत करती है। यहाँ के लोगों की अनूठी संस्कृति, दिलचस्प परंपराएँ, खान पान एवं पहनावा प्रदेश के बाकी क्षेत्रों से मेल नहीं खाता। यही भिन्नता इस घाटी को विशिष्ट भी बनाती है। सड़क इस घाटी तक नहीं पहुँची है और ट्रैकिंग व रोमांच के शौकीन ही यहाँ पहुँच सकते हैं। इस मायालोक में झांकने के लिए एक रोमांच भरा सफ़र लेखक को तय करना पड़ा, जिसकी यादें हमेशा के लिए मानस पटल पर अंकित हो गई हैं। बैजनाथ मंडी राष्ट्रीय राजमार्ग पर बीर रोड से चाय बागानों का सिलसिला शुरू होता है। सड़क के दोनों किनारों पर चाय बागानों में पत्तियाँ तोड़ती महिलाओं के गीतों के बोल पल भर के लिए ठिठकने को विवश कर देते हैं। फिर ज्यों-ज्यों कदम आगे बढ़ते जाते हैं, मंत्रों का जाप करते बौद्ध भिक्षु अपनी ओर ध्यान आकर्षित करते हैं। आगे बाज़ार है, कुछ एक दुकानें और चाय का कारखाना। यहाँ किसी दुकान पर कांगड़ा चाय पीकर ताज़ा दम हुआ जा सकता है। इससे आगे का सफ़र रोमांच भरा है। घने जंगलों का सिलसिला शुरू हो जाता है। सर्पीली बलखाती सड़क निरंतर पहाड़ के वक्ष पर रेंगती प्रतीत होती है। चौदह किलोमीटर का सफ़र तय करके जब बिलिंग पर पाँव पड़ते हैं तो यों लगता है जैसे आसपास के पहाड़ हमारे लिए बौने पड़ गए हों और हम अंतरिक्ष में तैर रहे हों। दूर दूर तक पहाड़ियों का सिलसिला है। नीचे झांकें तो छोटे छोटे गाँव, खिलौने से घर, लहलहाती फ़सलें, जिन्हें देखकर धरती पर विशाल गलीचा बिछे होने का मुगालता होने लगता है, बरबस ही मन मोह लेते हैं। पर्वत श्रृंखलाओं पर अटखेलियाँ करते बादल प्रकृति के विभिन्न रूपों से रूबरू करवाते हैं। बिलिंग रोमांचक खेलों के आयोजन के लिए मशहूर है। हैंग ग्लाइडिंग और पैराग्लाइडिंग के लिए तो बिलिंग जैसी जगह समूचे एशिया में नहीं। उन्नीस में यहाँ सबसे पहले हैंग ग्लाइडिंग का आयोजन हुआ था। इसके बाद तो यह स्थल अंतर्राष्ट्रीय खेल मानचित्र पर आ गया। साहसिक खेलों के आयोजन के दिनों में तो यहाँ काफी चहल पहल रहती है, लेकिन बाद में फिर बिलिंग खामोशी की चादर ओढ़ लेता है। यह खामोशी तभी टूटती है जब कोई गद्दी अपनी भेड़ बकरियों के रेवड़ के साथ यहाँ पड़ाव डाले या फिर पर्वतारोहियों और रोमांच प्रेमी पर्यटकों का कोई दल यहाँ से गुजरे। बिलिंग से सूर्योदय और सूर्यास्त का नजारा बड़ा विहंगम लगता है। घाटियों में तैरते दरख्तों से लिपटते बादलों के टुकड़े बरबस ही मन मोह लेते हैं। बिलिंग से 12 किलोमीटर आगे बड़ा ग्रां है। यहाँ आबादी है और गद्दी लोगों के बसेरे हैं। सीढ़ीनुमा खेतों में गेहूं की लहलहाती फसल को देखना बड़ा मोहक लगता है। अपनी ही दुनिया में सिमटे यहाँ के लोगों को सैलानियों का साथ बहुत अच्छा लगता है। राजगुंधा और कुक्कड़गुंधा इस घाटी के रमणीय स्थल हैं। ऊहल नदी के किनारे बसा कुक्कड़गुंधा गांव कांगड़ा जिले के दुर्गम भंगाहल इलाके का आखिरी गांव है। समुद्र तल से करीब तीन हजार मीटर की ऊंचाई पर बसे इस गांव में प्रकृति ने दिल खोलकर अपना नैसर्गिक सौंदर्य लुटाया है। चारों तरफ तोश, देवदार और कैल के गगनचुंबी पेड़ अद्भुत नजारा प्रस्तुत करते हैं। गांव में पंद्रह सोलह घर हैं और सभी दड़बानुमा। सर्दियों में यहाँ गांव कई कई फुट मोटी बर्फ की चादर से ढक जाता है और गांव के बाशिंदे सर्दियां आते ही यहाँ से पलायन कर बैजनाथ उपमंडल के गद्दी बहुल इलाकों में जा बसते हैं। गर्मियों के दस्तक देते ही यह गांव फिर आबाद हो उठता है। कुक्कड़गुंधा से सात किलोमीटर आगे है पलाचक। यह भी ऊहल नदी के किनारे बसा है। यहाँ लकड़ी से निर्मित वन विभाग का विश्राम गृह है। यहीं हमने रात काटी। एक रोमांच भरी रात। रात तेज तूफान में यों लगता था जैसे हवा इस विश्राम गृह को या तो उड़ाकर कहीं दूर ले जाएगी या फिर लकड़ी के शहतीर हम पर आ गिरेंगे। गर्मियों के मौसम में भी ठिठुरते रहे। सुबह सब शांत था, मंद मंद बयार चल रही थी और पर्वतीय पंछियों की चहचहाहट वातावरण में मधुर रस घोल रही थी। नाश्ता लेकर हमने आगे कूच किया। वृक्षों का काफिला हमारे साथ था और कहीं रुकने का नाम नहीं ले रहा था। सफर रोमांच से भरा था। नीचे ऊहल नदी और उस पर जमी करीब दस फुट मोटी बर्फ की तह। मढ़ी तक आठ से दस किलोमीटर का सफर नदी पर जमी बर्फ पर चलते हुए तय किया। दोपहर होते होते मढ़ी आ गई थी।
यहाँ सिर्फ एक दुकान है और वह भी मौसमी, यानी गर्मियों में आबाद और सर्दियों में बंद। बड़ा शांत, अलौकिक वातावरण है यहाँ का। थमसर तक पहुँचने का रास्ता हरियाली से भरा पड़ा है, लेकिन थमसर दर्रे से नीचे उतरने का रास्ता इतना जोखिम भरा है कि अक्सर उतरने वाला पग पग पर फिसलता हुआ नजर आता है। इस रोमांचकारी रास्ते को तय करके जब नीचे पहुंचते हैं तो चारों तरफ प्रकृति ही प्रकृति बिखरी हुई दिखाई देती है। एक सुरम्य झील है जिसके पानी का रंग गहरा नीला दिखता है। झील की गहराई का कोई अनुमान नहीं लगाया जा सकता। मान्यता है कि इस झील में देवता स्नान करते हैं। आगे का रास्ता दुरूह भी है और सुरम्य भी। तकरीबन सात किलोमीटर के इस सफर में रंग बिरंगे छोटे छोटे फूल, जड़ी बूटियों के पौधे, भोजपत्र के पेड़, वन्य प्राणी हमारा स्वागत करते दिखते हैं। हिमाचल का राज्य पक्षी मोनाल और बर्फ में पाया जाने वाला भालू भी कुछ खुशनसीब लोगों को दिख जाता है। भंगाहल घाटी में पहुंचने से पहले आता है काली हणी दरिया। इस दरिया पर लकड़ी का परंपरागत पुल बना है। इसे पार करके आगे चलते हुए सुरमई रावी नदी की छटा अभिभूत कर देती है। भंगाहल इस नदी के दाईं तरफ स्थित है और यहाँ रावी और काली हणी दरिया का मनोहारी संगम होता दिखता है। रावी नदी का उद्भव इसी घाटी के रई गाहर नामक स्थल से होता है, जिसे कुछ लोग हनुमान किला भी कहते हैं। लोक मान्यता है कि इस किले में कभी सात देवी बहनों सतभाजनियों का वास था। किसी कारणवश आपस में मन मुटाव होने पर एक रात छह बड़ी बहनें छोटी बहन को सोता छोड़कर रई सागर से दूर विभिन्न स्थानों को चली गईं, जहां वे नदी के रूप में बहने लगीं। ये नदियां गंगा, यमुना, सरस्वती, व्यास, सतलुज और चेनाब हैं। सुबह जब छोटी बहन की नींद खुली तो स्वयं को अकेला पाकर वह रोने लगी। उसके नेत्रों से इतने आंसू बहे कि उन्होंने नदी का रूप धारण कर लिया और वह स्वयं रावी नदी बन गई। भंगाहल के लोग सतभाजनी को देवियों के रूप में पूजते हैं। भंगाहल जिला कांगड़ा का आखिरी गांव है। इसके एक तरफ लाहौल स्पीति, दूसरी तरफ कुल्लू और तीसरी तरफ चंबा की सीमाएं हैं। भंगाहल की आबादी 500 के आसपास है। लकड़ी से निर्मित अधिकांश घर दो मंजिला हैं। नीचे भेड़ बकरियां और ऊपर लोग खुद रहते हैं। देवदार के शहतीरों पर की गई नक्काशी देखते ही बनती है। पत्थरों और लकड़ी के शहतीरों को डालकर बनाए गए इन घरों की छतें ढलानदार हैं ताकि बर्फ इन पर टिक न सके। सर्दियों में जब बाहरी दुनिया से भंगाहल का संपर्क कट जाता है तो यहाँ के लोग अपेक्षाकृत मैदानी घाटियों की तरफ पलायन नहीं करते, बल्कि यहीं अपनी दुनिया में मौज मनाते हैं और नाच गानों के दौर से माहौल को जीवंत रखते हैं।